दोस्तों, अगर आप भी एक जियो यूज़र हैं तो जियो ने आपके लिए एक बहुत ही कमाल का नया अपडेट निकाला है, जिसकी मदद से जो है अब आप पाँच जीबी तक इमरजेंसी डाटा प्लान ले सकते हैं अपने जियो सिम के अंदर, और साथ ही साथ जो है आपको वहां पर कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस पे नहीं करने होते। जैसे कि गाइस आप जानते हैं कि अगर आप जो है अपने जियो सिम में बूस्ट डाटा का इस्तेमाल करते हैं तो मिनिमम जो है वो इलेवन रुपीज़ का होता है, जिसमें आपको वन जीबी डाटा मिलता है। तो गाइस आपको सेम टू सेम वही कॉस्ट वहाँ पर देखने को मिलने वाली है। और गाइस आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे जो है आप पाँच जीबी तक जो है लोन ले सकते हैं, यानी कि इमरजेंसी डाटा का लोन ले सकते हैं अपने जियो सिम में। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे जो है आप उस लोन को चुका सकते हैं, कैसे उसकी आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो, तो चलिए गाइस बिना टाइम को गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले बता दूं कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल kaise help पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर लेकर आते रहते हैं। तो चलिए गाइस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, माई जियो ऐप को जो है अपने फ़ोन के अंदर आपको ओपन करना होगा। गाइस मैं आपको बता दूं कि आपका जो माई जियो ऐप है वो अपडेट होना चाहिए, तभी आपको जो है ये फीचर मिल पाएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और आपको जो है यहाँ पर emergency data loan का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है रिचार्ज नाउ और पे लेटर, यानी कि जो है आप इमरजेंसी डाटा का यहाँ पर लोन ले सकते हैं। उसके लिए बस आपको यहाँ पर जो है प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने जो है अभी तक एक बार भी जो है डाटा यहाँ पर इमरजेंसी नहीं लिया है। यहाँ पर जो है आप पाँच बार एक जीबी तक का जो है डाटा ले सकते हैं इमरजेंसी, जिसकी वैल्यू ग्यारह रुपये है। तो गाइस इस इमरजेंसी डाटा को लेने के लिए आपको यहाँ पर गेट इमरजेंसी डाटा पर क्लिक करना है। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इसकी वैलिडिटी है वो आपके एक्टिव प्लान तक है, यानी जब तक आपका करंट प्लान चलने वाला है तब तक जो है इसकी वैलिडिटी है। और यहाँ पर जो बेनिफिट है वो आपको केवल एक जीबी का यहाँ पर मिलने वाला है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर एक्टिव नाउ पर क्लिक कर देते हैं। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास सक्सेसफुल यहाँ पर मैसेज भी आ गया है कि आपको जो है इमरजेंसी डाटा जो लोन है वो एक्टिवेट हो चुका है और इसकी जो वैलिडिटी है वो आपके एक्टिव प्लान तक है और मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पर दिख रहा है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर फिलहाल ओके कर देता हूँ। तो चलिए गाइस अब बात करते हैं कि कैसे जो है आप इस डाटा को या जो लोन है इसको कैसे चुका सकते हैं। उसके लिए आप वापस से आपको थ्री डॉट्स पर जाना है, इमरजेंसी डाटा प्लान वाले ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करना है और गाइस उसके बाद जो है आपको वापस से यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी जो है हमारे पास चार अटेम्प्ट और बचे हैं, यानी कि चार बार जो है हम अभी और लोन ले सकते हैं, यानी कि पाँच जीबी तक जो है हम यहाँ पर जो लोन है डाटा का वो ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको पाँच जीबी के बाद भी फिर भी लोन चाहिए तो सबसे पहले आपको पाँच जीबी जो लोन है इसका जो पैसा है वो चुकाना पड़ेगा, उसके बाद ही जो है आप आगे यहाँ पर लोन ले पाएंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे जो है आपको इस लोन को चुकाना है। तो उसके लिए आपको यहाँ पर ड्यू पर क्लिक करना है। और गाइस अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने बहुत सारे पेमेंट मेथड आ गए। जो भी पेमेंट मेथड आपको सेलेक्ट करना है वो आप कर सकते हैं, चाहे आपका पेटीएम हो, गूगल पे हो या फिर अमेज़ोन पे हो, फ़ोन पे, या फिर अगर कोई अदर यूपीआई आईडी यूज़ करते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके उस यूपीआई आईडी को एंटर कर सकते हैं, या फिर आप डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग या फिर क्रेडिट कार्ड से भी यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। इन पेमेंट मेथड की मदद से गाइस जो है आप अपने लोन को यहाँ पर चुका सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर लोन को पे कर देता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है फ़ोन पे से ग्यारह रुपये जियो में ऐड कर दिए हैं और यानी कि यहाँ पर मैंने पेमेंट कर दी है। तो गाइस आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो लोन लिया था ग्यारह रुपये का इमरजेंसी डाटा प्लान का, वो मैंने यहाँ पर चुका दिया है। उसके बाद बस आपको यहाँ पर डन पर क्लिक करना है और अगर आप वापस यहाँ पर जाएंगे इमरजेंसी data loan पर तो वापस से आप देख सकते हैं मेरे पास फिर से यहाँ पर जो है पाँच अटैम्प्ट आ चुके हैं, क्योंकि जो मैंने यहाँ पर एक जीबी का जो लोन लिया था उसका हैंड टू हैंड यहाँ पर पेमेंट कर दिया है।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रही होगी और आपको इससे रिलेटेड अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप उसको नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं। साथ ही साथ आप ये भी लिख सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो thanks for watching this video. देखते रहिए और सीखते रहिए।